तो भाई welcome back to my channel Explorethereal और आज हम लोग आए हैं, आपको थंबनेल से पता लग ही गया होगा कि आज हम लोग एक बहुत बढ़िया वेरिएंट का tata harrier का बेस वेरिएंट का हम लोग रिव्यू करने आए हैं, जो मतलब मोस्ट वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है, ठीक है। और देखिए इसका मतलब इसका पूरा स्टांस जो है ना, वो एक्सयूवी का है पूरा का पूरा स्टांस और बहुत ही ज़बरदस्त मतलब चीज़ें इसमें दे रखी हैं। बेस वेरिएंट में ही मतलब मज़ा खड़ा कर रखा है कम कंपनी ने। देखा जाए तो ओवरऑल लुक मतलब बहुत ही शानदार, आप एक बार देख सकते हो मतलब क्या ही शानदार लुक लग रहा है इसका साइड से। पूरी की पूरी गाड़ी मतलब नीचे ग्राउंड क्लियरेंस देखोगे, सारी चीज़ें देखोगे, ज़बरदस्त लगेंगी। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट फेशिया से मतलब यहाँ पे इन्होंने ये दे रखी है, यहाँ पे नॉर्मल ग्रिल है, बेस वेरिएंट है तो ऐसा ही मिलेगा, वरना क्या चेंजेस होंगे। नीचे फॉग लैम्प नहीं है, ये पूरी यूनिट फॉग मतलब टॉप वेरिएंट में चेंज होती है और ये पूरा हेलोजन सेटअप है। ऊपर यहाँ पे ये डीआरएल दे रखे हैं, इंडिकेटर्स हैं और डीआरएल्स हैं ऊपर, और यहाँ पे ये है और नीचे से कुछ ये ऐसा दिखता है नॉर्मल ही जो मतलब बेस वेरिएंट में आता है। लेकिन ये डील ब्रेकर चीज़ नहीं है, बहुत बढ़िया है, मतलब इसका एक शोरूम प्राइस मैंने आपको बताया पंद्रह लाख रुपए है और बहुत ही बढ़िया। आप साइड से देखोगे मतलब टायर देख रहे हो, टायर साइज मतलब जैसे महिंद्रा की X U V five double O में पुरानी वाली में आते थे ना, वैसा टायर है, मतलब पीछे से एकदम ज़बरदस्त लगती है। और टायर प्रोफाइल जो है इसकी वो है ये, आ, ये दो सौ पैंतीस बाय सत्तर आर सोलह, ये इसकी प्रोफाइल है। तो सोलह इंच का ये व्हील है और उसके ऊपर ये टायर है दो सौ पैंतीस का, मस्त मतलब। और ये बेस वेरिएंट में एक और चीज़ दे रखी है जो मतलब अलग से हाईलाइट कर देती है, ये भी कंपनी को वैसे वाइट दे देनी चाहिए थी लेकिन पता नहीं क्यों नहीं दी, बट स्टिल ठीक है, वो करवा सकते हैं, हो जाते हैं बाहर से, बाहर से सारी सारी चीज़ें। ये दे रखे हैं हैंडल्स जो ब्लैक में दे रखे हैं, जबकि टॉप वेरिएंट में जाओगे तो वो बॉडी कलर ही मिलेंगे। पीछे से आते हैं, पीछे से तो कोई डिफरेंस है ही नहीं, चाहे टॉप वेरिएंट हो चाहे इसका बेस वेरिएंट हो, कोई डिफरेंस ऐसा मेजर नहीं है। बस एक डीफॉगर और एक इसका वाइपर का है जो यहाँ पे होना चाहिए था, जो कि नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी ठीक है, इतना कोई ऐसा यूज़ नहीं होता, लेकिन चलो बढ़िया है ना। लेकिन हमको तो बेस वेरिएंट में पूरी फील लग्जरी वाली मिल रही है, मतलब लग्जरी वाली क्या एक्सयूवी वाली मिल रही है। लग्जरी तो अंदर से देखते हैं कैसा है क्या नहीं, लग्जरी तो हमें बनानी पड़ती है, ये बेस वेरिएंट तो है ही अपना कि टेस्टफुली मॉडिफाई करो। और गाड़ी आप देख सकते हो बहुत ही ज़बरदस्त मतलब स्टांस दे रही है, साइड से थोड़ी सी लग गई, कोई नहीं, लेकिन चलता है भाई, अपना आप मेजर कर लेंगे जिनकी है। और बहुत ही मतलब नीचे ग्राउंड क्लियरेंस भी बहुत बढ़िया है, मतलब दो सौ दस का ग्राउंड क्लियरेंस नहीं, दो सौ बीस का ग्राउंड क्लियरेंस है इसका। और ये देख सकते हो ये अंदर का मैं दिखाता हूँ आपको, चारों ही पावर विंडो है और विंडो लॉक का भी ऑप्शन है। यहाँ पे ये गेट लॉक्स का ऑप्शन है। इधर कोई भी साटन फिनिश नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल ब्लैक है पूरा का पूरा गेट। और अंदर घुसते हैं तो ये एल्यूमिनेटेड है, ये जो इसका की जहाँ पे लगती है एल्यूमिनेटेड रात में, मतलब जब इसकी लाइट जलेंगी तो वो दिखेगा। ये हैंड ब्रेक इसका जेट हैंड ब्रेक है ही। और यहाँ पे स्पेस है थोड़ा बहुत।
है ना? और ये देखोगे तो सब कुछ मैनुअल ही है, कुछ भी ऑटोमेटिक नहीं है, वही देसी हिसाब किताब चल रहा है। और देख सकते हो कि बीच में कुछ भी नहीं है, अभी भाई ने कुछ लगवाया नहीं, सब कुछ बाहर से लगवाना पड़ेगा, कंपनी कुछ नहीं देती, बस एक बीच में हॉर्न दे देती है, पी पी पोपो वाला, और कुछ नहीं है। और ये देख लेते हैं, ये तो बस एडजस्टेबल है कि हैंडल ये होता है, बस थोड़ा एडजस्टेबल है ये, बाकी और तो कुछ ऐसा है नहीं। ये टैकोमीटर है आगे पूरा का पूरा, और यहाँ पे साइड में इसमें विंड्स दे रखे हैं बढ़िया, और ये इसमें एक सन ग्लास होल्डर भी है इसके अंदर दे रखा है बेस वेरिएंट के अंदर। यहाँ से स्पीकर्स होंगे, नहीं माइक्स होंगे बात करने के लिए, जब आप इसमें सिस्टम लगवा लोगे। इधर ये है तो यहाँ पे वैनिटी मिरर दे नहीं रखा, इधर देख लेते हैं, इधर भी नहीं दे रखा, जब उधर नहीं दे रखा तो इधर क्या देंगे। बाकी लोहा लाट गाड़ी तो है ही पूरी। और ये भाई ने अलग से सीट कवर लगवाए हैं, सीट कवर का कलर बता देना कमेंट डाउन करके क्या बढ़िया लग रहा है, क्या मैच कर रहा है ब्लैक और रेड का पूरा का पूरा। और कितने ये सिक्स गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में है, और सिक्स गियर का ये नोब है पूरा, सिक्स गियर इसमें गिरेंगे। और बहुत ही बढ़िया पावर, 170 bhp की पावर जनरेट करता है ये पूरा पूरा। आते हैं पीछे की तरफ, पीछे का स्पेस दिखाता हूँ मैं क्या क्या है, कितना है स्पेस इसका। पीछे का स्पेस ये है, कुछ बढ़िया सीट्स हैं, पीछे का स्पेस, और थोड़ा सा हिंच है, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब दो लोग कंफर्टेबली बैठ जाएंगे, और मतलब तीन भी बैठ जाएंगे अगर पतले पतले हो तो, लेकिन दो आराम से अच्छे भारी भरकम हेल्दी इंसान बैठ के, और बीच में बच्चा आराम से बैठ जाएगा। और इसके स्पीकर कुछ नहीं आते, सब ये खाली पड़े हैं, देखो आपको दिख रहे हो तो चारों स्पीकर खाली हैं, सब कुछ बाहर से ही लगवाना है, क्योंकि अपने हिसाब से टेस्टफुली मॉडिफाई करता है इंसान जब base model लेता है तो। और ये भी, ये एल्यूमिनेटेड है, हाँ ये भी रात में एल्यूमिनेटेड है, ये जो इसके roll down, window roll down करने के स्विच हैं। पीछे आते हैं इसके डिग्गी में, ये डिग्गी का हिसाब किताब है, और डिग्गी का स्पेस है साढ़े चार सौ लीटर का डिग्गी का स्पेस है। यहाँ पे ऊपर अभी हमको लगानी पड़ेगी, यहाँ पे इसमें ऊपर एक प्लेट लगानी पड़ेगी इसको कवर अप करने के लिए कि बढ़िया लगे। बाकी भाई ने अभी सारा सेटअप खरीद के रखा हुआ है, ये भाई लगवाएंगे, सारी चीज़ें हैं इसमें, एम्प वगैरह और बेस ट्यूब और स्पीकर्स वगैरह सब भाई ने रखे हुए हैं, कि की लेस एंट्री वगैरह सब कुछ वो भाई करवाएंगे पूरा पूरा, उसकी एक सेपरेट वीडियो घेरेंगे अलग से। और ये पकड़ने का हैंडल दे ही रखा है बढ़िया टाटा ने, इसको पकड़ो और ये ऐसे बंद हो गई गाड़ी, मस्त बढ़िया तरीके से। और वोकल फॉर लोकल का तो टैग लगा हुआ ही है भाई, भारत का अपना बढ़िया, साइड से देखोगे तो बढ़िया है ही। अभी बोनट खोल के और दिखा दिखाता हूँ कितनी क्या इसका इंजन बे कैसा है, यहाँ से देखते हैं इंजन बे बढ़िया। और ये जो इसके साइड के ओ आर वी एम्स हैं, ये मैनुअली एडजस्टेबल हैं, यहीं से एडजस्ट होते हैं, ये एडजस्टेबल हैं। और हम लोगों को इंजन बे खोलना है तो ये रहा, यहाँ से खुलने की आवाज़ आ गई एकदम। और देख रहे हो आप गेट का थर्ड साउंड सुनो आप एक बार और देखो, बहुत ही हैवी बॉडी है मतलब थर्ड साउंड आपको पता लग जाएगा कितना बढ़िया इसका थर्ड साउंड है। और ये इसका इंजन बे खोलते हैं। ओ भाई साहब, बहुत ही भारी इंजन बे है इसका। लेकिन पूरा का पूरा इन्होंने ये लगा के मतलब इसमें क्लाइडिंग लगे, लगा के बढ़िया इन्होंने पूरा बंद कर रखा है कि अंदर साउंड ना आए। और ये डीजल में ही आती है, सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसका यही है कि ये डीजल में ही आता है बस ये मतलब पूरी हैरियर जितनी भी है टॉप एंड वेरिएंट ले लो, चाहे बिल्कुल लोअर वेरिएंट ले लो, ये पूरा का पूरा आता है सिर्फ और सिर्फ डीजल में। और 170 bhp की पावर करता है ये जनरेट और क्राइडोटेक का इसका इंजन है। इंजन फिनिशिंग देख सकते हो, पूरा अच्छे से बिल्कुल टाई अप कर रखा है, बाइंड कर रखा है, कहीं से भी आपको लूज नहीं दिखेगा, सब कुछ एकदम बढ़िया से दिखेगा बंद हुआ हुआ। और ये जो मोटा मोटा ये भाई बहुत भारी है सही में, ये उठाने में ऐसे ऐसी होगी। फिलहाल इसको बंद कर देते हैं, लेकिन क्वालिटी में नो डाउट कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है टाटा का, बहुत ही बढ़िया तरीके से बना रखी है। और ये गाड़ी आपको एवरेज दे देती है मोटा मोटा, कंपनी जो क्लेम कर रही है वो 14 से 15 का क्लेम कर रही है, लेकिन ये हाईवे पे आपको आराम से 18 से 19 का एवरेज दे देती है। बाकी और आपके चलाने के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या है। लेकिन इतनी बड़ी गाड़ी में 17 से 18 का और 2 लीटर इंजन, मतलब बहुत ही आप बढ़िया मानो कि आपको इतना बढ़िया एवरेज दे रही है टाटा की गाड़ी। बाकी आप मेरे को कमेंट डाउन करके बताओ कि आपको ये वेरिएंट कैसा लगा, क्या इसमें आपको अच्छा लगता है लेना, मतलब मोस्ट वैल्यू फॉर मनी मेरे हिसाब से तो है, आपके हिसाब से है या नहीं, आप अपने हिसाब से कमेंट डाउन करके मेरे को बताओ एक एक चीज़। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट डाउन करके ज़रूर बताना, और अंदर का भाई का इंटीरियर भी बताना कि कैसा लगा ये इंटीरियर। एक बार और दिखा देता हूँ, ये रेड और ब्लैक का इंटीरियर पूरा बता देना कि कैसा लगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, शुक्रिया। और वीडियो को लाइक करते रहना, और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल सब्सक्राइब करते रहना, ऐसे ही बढ़िया बढ़िया मॉडल लेके आता रहूँगा। Bye bye, take care, good night.